निवेश करेगा इस पूरे के पूरे विलय के बाद इस नई जो एंटिटी बनेगी उसमें ये विलय करेगा। इसके साथ ही साथ पुनीत गोयनका जो अभी Zee Entertainment के एमडी और सीईओ हैं वो इसी पद पर बने रहेंगे और कंपनी उन्हीं के नेतृत्व में आगे प्रोग्रेस और ग्रोथ करती हुई नजर आएगी। जो कुछ भी पैसा और ग्रोथ कैपिटल के तौर पर डालने जा रही है सोनी, उसका इस्तेमाल कंपनी के कारोबार को आगे बढ़ाने में किया जाएगा। कुछ और डिटेल्स हैं दीप, वो आप बता सकते हैं इस वक्त जो इसको लेकर आती हुई दिख रही है।
बिल्कुल सर, और बड़ी बात है कि ये जो मर्ज्ड कंपनी होगी, जैसा आपने बताया Puneet Goenka MD and CEO बने रहेंगे इस मर्ज्ड कंपनी के साथ ही पोस्ट मर्जर जो शेयर होल्डिंग होने वाली है वो काफी इंपॉर्टेंट है, वहां पर आप देख लीजिए नजर, करीब 53%, 52.93% का स्टेक Sony Pictures नेटवर्क्स के पास होगा, 47% स्टेक रहेगा Zee Entertainment के शेयर होल्डर्स के पास। तो ये आपका जो पोस्ट मर्जर डील सिनेरियो ये ये रहने वाला है, 53% ऑलमोस्ट Sony Pictures के पास, 47% रहेगा Zee Entertainment के पास। ये जो मर्ज्ड कंपनी बनेगी ये लिस्टेड कंपनी रहेगी, तो फिलहाल जो ये लिस्टेड कंपनी है लिस्टेड कंपनी रहेगी, पोस्ट मर्जर जो भी कंपनी रहेगी ये भारतीय बाजारों पर लिस्टेड रहेगी। साथ ही अगर आप देखें 90 डे एक्सक्लूसिविटी पीरियड है, बाइंडिंग शीट साइन कर दी गई है, ड्यू डिलिजेंस का प्रोसेस भी यहां पर शुरू कर दिया गया है, तो वहां पर आप नजर रखिए। एक और इंपॉर्टेंट खबर, जो एग्जिस्टिंग प्रमोटर फैमिली है Zee Entertainment की, वो मौजूदा शेयर होल्डिंग 4% से बढ़ाकर 20% कर सकते हैं, ऐसा विकल्प भी उनको दिया गया है। तो ये भी आपको एक इंपॉर्टेंट नजर देखनी है। और जैसा अनिल जी बता रहे थे, काफी सारी बड़ी सिनर्जीज इसमें आपको आती हुई दिखेंगी, क्योंकि Zee Entertainment आप जानते हैं मूवीज की बड़ी लाइब्रेरी है, एंटरटेनमेंट कंटेंट की बड़ी लाइब्रेरी है, म्यूजिक की बड़ी लाइब्रेरी है, डिजिटल स्पेस में एक बड़ा प्लेयर है, और साथ ही सोनी के साथ भी काफी सारी इन्हें सिनर्जीज आती हुई दिखेंगी। तो डिजिटल स्पेस में, नेटवर्क स्पेस में, प्रोडक्शन ऑपरेशंस, प्रोग्राम लाइब्रेरीज, ये सारी की सारी सिनर्जीज आपको इस मर्जर के तहत आती हुई दिखेंगी। तो काफी बड़ी डील है सर, काफी ज्यादा सिनर्जीज इन दोनों मीडिया जायंट्स साथ में बना पाएंगे।
बिल्कुल मिलता जुलता कारोबार है।
बिल्कुल
इनफैक्ट दुनिया भर में मैंने देखा है दीप, बड़ी अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों में जो सबसे बड़ी नंबर वन और नंबर टू कंपनी और उनका मर्जर होता है तो जिस तरह की वैल्यू बनती है माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के लिए और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए, वो लाजवाब है।
जी,
क्योंकि अगर एक और दो नंबर के प्लेयर्स हैं, सबसे ज्यादा कॉम्पिटिशन, सबसे ज्यादा प्रतिस्पर्धा उन्हीं के बीच में होती है, राइट।
उन्हीं के बीच में होता है।
और जब वो दोनों मिल जाए तो फिर बात ही अलग होती है, क्योंकि फिर जो बड़ा जायंट बनता है, जो बड़ी सिनर्जीज आती है, इंटीग्रेशन होता है, जो बड़ी कामकाज की स्केल आती है और जो प्राइसिंग पावर आता है, वो लाजवाब है।
बिल्कुल
और काफी ऐसे खर्चे हैं जो आपके कम हो जाते हैं। मसलन एंटरटेनमेंट क्षेत्र में सबसे बड़ा खर्चा आपका कंटेंट क्रिएशन का है और डिस्ट्रीब्यूशन का है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
कंटेंट क्रिएशन में भी आप काफी सिनर्जीज और इंटीग्रेशन ला सकते हैं, और जो डिस्ट्रीब्यूशन है, हम कहते हैं ना कि content is king and distribution is god.
एग्जैक्टली बिल्कुल
ये हमारे मीडिया में और एंटरटेनमेंट में कहा जाता है।
हंड्रेड परसेंट
तो वो एक बड़ा खर्चा जो बचता है वो गजब का होगा। सो दो बड़े ग्रुप साथ में आना, ये हिंदुस्तान के मीडिया और एंटरटेनमेंट क्षेत्र में एक बहुत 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 बड़ा डेवलपमेंट है। इनफैक्ट मैं ये कहूंगा कि ये डेवलपमेंट सिर्फ हिंदुस्तान तक लिमिटेड नहीं है, वर्ल्ड वाइड भी अगर आप देखेंगे तो एक बड़ी कंपनी बनने जा रही है। एक डिस्क्लेमर, इससे पहले कि हम और आगे विश्लेषण करें, ये बता दें Zee Entertainment एक अलग ग्रुप की कंपनी है।
बिल्कुल।
जी मीडिया जिसके अंतर्गत हम आते हैं, Zee Business हमारा चैनल जी मीडिया के अंतर्गत आता है। आपको सुनने में देखने में दोनों नाम सेम लगेंगे। किसी जमाने में हम एक ग्रुप का हिस्सा हुआ करते थे, अब दोनों ग्रुप अलग है। Zee Entertainment एकदम सेपरेट कंपनी है और इसीलिए अब जब आज हम आपके सामने पूरा विश्लेषण रख रहे हैं तो ये डिस्क्लेमर बिल्कुल भी ध्यान रहे, रहे कि Zee Business का स्वामित्व और प्रबंधन जी मीडिया के हाथ में, और जी मीडिया बिल्कुल अलग तरीके का अलग ग्रुप है जो मीडिया बिजनेसेस में है। Zee Entertainment कंप्लीटली अलग कंपनी है जहां पर ज्यादातर फंड्स के पास हिस्सेदारी है और वो कंपनी बिल्कुल अलग है इसी लिहाज से। और जब दो दो बड़ी कंपनी आकर मर्ज कर रही है तो जाहिर सी बात है, और जहां पर अब मेजोरिटी शेयर होल्डर बड़ा पार्टनर सोनी होगा, क्योंकि 50% से ज्यादा हिस्सेदारी इस मर्जर के बाद सोनी के पास रहेगी और बाकी जो जी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स हैं उनके पास लगभग सैंतालीस परसेंट हिस्सेदारी रहेगी, सोनी के पास तिरपन परसेंट हिस्सेदारी रहेगी। सिंगल लार्जेस्ट शेयर होल्डर वो भी मेजोरिटी शेयर होल्डर सोनी होगा। इसलिए वैसे भी इस प्रपोज मर्जर के बाद तो पूरी तरह से एकदम ही साफ है कि एक अलग कंपनी, अलग ग्रुप, अलग एंटिटी आपके सामने आने वाली है। तो दीप, मैं ये कहूंगा कि ये एक बड़ा लैंडमार्क डेवलपमेंट है पूरी मीडिया और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में, और ये नए पैमाने तय करेगा। और जो दो बड़े प्लेयर्स के साथ में आने का फायदा है वो मिलेगा सिर्फ और सिर्फ दो लोगों को। पहला minority share holders, retail share holders, और दूसरा जो इंस्टीट्यूशंस लंबे समय से Zee Entertainment Entertainment के शेयर को होल्ड कर रहे हैं उनके लिए वैल्यू क्रिएशन बनता हुआ दिखेगा।
बिल्कुल।
तो ये बड़ा फायदा होने जा रहा है माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स और इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए।
बिल्कुल, तो बड़ा फायदा होने वाला है सर।